सब्सक्राइब कीजिए tractor TV dot in channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट ट्रैक्टर की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक Indian powerful full size four wheel drive machine की, जिसका नाम है mahindra novo 755 DI। और मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel tractor TV dot in पर। किसान भाइयों, ये महिंद्रा का इंडिया में मिलने वाला सबसे बड़ा ट्रैक्टर है, 75 H P का फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है। एक तरह से देखा जाए तो ये महिंद्रा का फ्लैगशिप मॉडल है इंडिया के लिए और महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर को बनाया भी सभी किसानों की सभी प्रकार की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए। महिंद्रा का कहना है कि महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर को कड़क, गीली और चिपचिपी टाइप की मट्टी में लगभग सभी प्रकार के हैवी काम करने के हिसाब से बनाया है। मतलब आप नोवो से किसानी से जुड़े लगभग सभी काम कर सकते हैं, फिर चाहे वो लेजर लेवलर हो या फिर चार बॉटम का प्लाऊ हो। स्टाइल्स और लुक्स की बात करें तो महिंद्रा इस मामले में तो कभी कोई कसर छोड़ता ही नहीं है। काफ़ी स्टाइलिश और हैवी और मस्कुलर हुड प्रोफाइल है mahindra novo 755 DI का। पास में खड़े होने पर काफ़ी बड़ा दिखता है ये ट्रैक्टर देखने में और उस पर भी चार चांद लगा देते हैं इसके wrap round type crystal clear headlamp. फिर जो इसको इसके साथ ये जो मैरून कलर दिया हुआ है क्रोम ट्रीटमेंट के साथ, काफ़ी शानदार लगता है देखने में। और वहीं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो ये पूरा की पूरा मॉडर्न और डिजिटल दिया गया है इस ट्रैक्टर में। इसमें आपको एक टी एफ टी स्क्रीन मिलती है जिसमें आपको सारी डिटेल इसी में दिख जाती है, जैसे कि डीजल कितना है, इंजन का टेम्परेचर क्या है, ट्रैक्टर कितने घंटे चला है, engine RPM, engine check alert, सभी कुछ आप इसमें देख सकते हो। और इसके अलावा आपको एक आरपीएम मीटर अलग से भी मिल जाता है पुरानी स्टाइल में। ओवरऑल पैकेज काफी मॉडर्न है देखने में। वहीं कंफर्ट की बात करें तो आराम के मामले में भी ये ट्रैक्टर बेहद आरामदायक है, फिर चाहे चलाने में हो या फिर रखरखाव में हो। जैसे कि इसका फ्लैट स्टीयरिंग प्लेटफॉर्म, आप आराम से बैठ सकते हैं, उतर सकते हैं, किसी भी प्रकार की अड़चन आपको महसूस नहीं होगी। दूसरा है engine heat free sitting area होने का फायदा यह है कि इंजन की गर्मी आप तक नहीं पहुंचती। वहीं सीट की बात करें तो इसमें four way adjustable deluxe seat मिलती है आर्म रेस्ट के साथ, जिसे आप अपने बैठने की पोजीशन बड़े आराम से एडजस्ट कर सकते हैं आगे पीछे ऊपर नीचे की दिशा में। अगला इसमें दिया गया है ये car like combination switch, car जैसा लाइट स्विच दिया गया है। यहाँ से आप एक ही स्विच से light on off, upper dipper और टर्न्स इंडिकेटर को बेहद ही आराम से बंद चालू कर सकते हैं। और इसका पावर स्टीयरिंग डुअल एक्टिंग दिया गया है जो टर्निंग रेडियस को कम करता है और चलाने में ट्रैक्टर को काफी संतुलित रखता है। और इसका हुड भी वन पीस दिया गया है जिसे आप केवल एक बटन दबाकर खोल सकते हैं और रोजमर्रा के रखरखाव की चीजों पर ध्यान दे सकते हैं बड़े ही आराम से। चलिए अब बात करते हैं इसके इंजन की। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है महिंद्रा का 3500 सीसी का इनलाइन एफ आई पी चार सिलेंडर टर्बोचार्ज डीजल इंजन जो 2100 आरपीएम पर चलकर लगभग 75 H P की ताकत और लगभग 305 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है dry type dual element air filter के साथ। और जरूरत पड़ने पर यह इंजन लगभग 28% तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। और इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए four circulation coolant cooled cooling system मिलता है काफी बड़े रेडिएटर के साथ, और रेडिएटर के साथ अलग से जाली भी दी गई है भूसा मशीन और कंबाइन हार्वेस्टर जैसे कार्यों पर चलाने के हिसाब से। फोर सर्कुलेशन कूलिंग सिस्टम का फ़ायदा यह है कि चारों पिस्टन तक समान मात्रा में कूलेंट पहुंचता है। इस वजह से कई घंटों की लंबी जुताई के बाद भी इंजन बेहद कम गर्म होता है और इंजन की लाइफ बढ़ जाती है। चलिए अब ट्रांसमिशन की बात करते हैं। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है 30 गियर वाला फुल्ली सिंक्रोमेश गियर बॉक्स, जिसमें आपको 15 फॉरवर्ड और 15 रिवर्स गियर स्पीड मिलती है reverse forward shuttle shift gear lever के साथ, जो ट्रैक्टर को समान स्पीड में आगे और पीछे चलाता है। और सिंक्रोमेश गियर बॉक्स आसानी से गियर बदलता है और गियर बदलने में आने वाली किसी भी प्रकार की रुकावट को कम करता है। और इसमें सस्पेंडेड टाइप क्लच पेडल के साथ डुअल डायफ्राम टाइप बारह इंच की सबसे बड़ी क्लच प्लेट दी हुई है, जो इतनी किफ़ायती होती है। अगर आपने उसे ठीक से यूज़ की तो पाँच छः साल तो उसका कुछ बिगड़ना ही नहीं है। और इस गियरबॉक्स से आप इसे सामने की तरफ 1.8 किलोमीटर प्रति घंटा से तो 36 किलोमीटर प्रति घंटा तक चला सकते हैं। और इसमें क्रिपर स्पीड का विकल्प भी मिल जाता है, जिससे आप इसे 400 मीटर प्रति घंटे की स्पीड से भी चला सकते हैं। चलिए अब पीटीओ की बात कर लेते हैं। पीटीओ की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको छाछठ एचपी की 540 स्पीड लाइफ प्लस 540 speed economy plus reverse PTO का विकल्प मिल जाता है इंडिपेंडेंट पीटीओ क्लच यूनिट के साथ। हाइड्रोलिक की बात करें तो नोवो 755 में आपको मिलती है 2600 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली ऑटोमेटिक ड्राफ्ट एंड गहराई कंट्रोल वाला hydraulic system auxiliary control valve के साथ, और हाइड्रोलिक को ऑटोमेटिक अप एंड डाउन करने के लिए टगल स्विच भी मिल जाता है। नोवो 755 का हाइड्रोलिक पंप एक मिनट में छप्पन लीटर तक ऑयल पंप कर सकता है। ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको ऑयल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है सस्पेंडेड टाइप क्लच पेडल के साथ। टायर की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको मिलते हैं आगे के बारह चार चौबीस आठ P R extra heavy four wheel drive axle के साथ, और वहीं पीछे के अठारह चार तीस चौदह पी आर। और इस ट्रैक्टर का वजन है लगभग अड़तीस सौ किलो, लंबाई है लगभग बारह फुट दो इंच, चौड़ाई है लगभग छः फुट दस इंच, व्हील बेस है लगभग सात फुट दो इंच, ऊंचाई है लगभग सात फुट दो इंच साइलेंसर तक, और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट छः इंच। साठ लीटर का फ्यूल टैंक है इस ट्रैक्टर का, और लगभग पाँच से तो आठ लीटर प्रति घंटे की डीजल खपत है इस ट्रैक्टर की, और चार सौ घंटे पर सर्विस इंटरवल है इस ट्रैक्टर का, और लगभग बारह लाख रुपए कीमत है mahindra novo सात सौ पचपन D I four wheel drive model की। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें tractor TV dot in channel को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। धन्यवाद।